हेलो फ्रैंस आज हम बहुत ही सिंपल एक सब्ची बनाएंगे चीसे आप रूटली या पराठा की साथ खा सकते हैं बहुत ही जल जेसे बन जाती है अगर घर में कोई भी सब्ची नहीं है तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करना तो सबसे पहले दो चम्मच हम ऑईल ले लेते ह तो मैंने यहां पर एक बड़ा सा अन्यन लिया है अगर आपका अन्यन चोटा है तो दो अन्यन आप एड़ कर सकते हैं इसी तरह आपको छोटे साइज में से कट करना है अन्यन को हम कुक कर लेंगे करीबन एक से दो मिनित जल्दी से कुक हो जाए इसी के लिए हम नमक कर देंगे तो यहां पर मैंने चोटे-चोटे टुकडों में ही कट करके पॉटेटो को लिया है उसे भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है अगर बड़े टुकडे रहेंगे तो इसे कुक होने में स्यादा टाइम डगेगा अब इस तरह से हम ढखकन ढखके 15-20 मिनिट क कुक हो चुके हैं तो लास्ट में टमाटर एड़ कर देंगे धनिया जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर इस सारी चीज़ों को हमें लास्ट में एड़ करना है अगर अगर अब धनिया जीरा पाउडर और लाल मिर्च को पहले एड़ कर देते हैं तो वह जल जाएगी इसलिए जब सब्जी पुरी तरह से कुक हो जाए उसके बाद एड़ करना है और आधा मिनिटी से पकाना है तो हमारी सब्जी बन के तैयार हो चुकी है इसे ले लेते हैं और उपर से थोड़े से धन्ये से गानिश कर लेते हैं तो आप इसे की फिन में भी बच्चों को दे सक सकते हैं और लंच में भी इसे खा सकते हैं रैसी भी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर करें